अबे क्या बोल रहा है तू? कौन सा कारून का खजाना हाथ लग गया तेरे हाथ?
की बात करते हैं।
कारून का तो नहीं, लेकिन बहुत जल्द मेरा खजाना इन दोनों बच्चों के हाथ लगने वाले हैं, वो भी पूरे पचास करोड़।
अबे गुलाम तू!
ए, माइंड your language, मेरा नाम राम गुलाम है बे।
अबे तू औरतों का गुलाम ज्यादा लगता है मुझे।
अबे जबान संभाल के बात कर।
तू जबान संभाल के बात कर। तू मेरे खचेड़ू को धोखेबाजी करके उसे फंसा रहा है।
एक्सक्यूज मी, धोखेबाजी वो नहीं कर रहे हैं, आप कर रहे हैं। आज सालों से धोखेबाजी कर रहे हैं, लालच दे रहे हैं कि आप देंगे पैसे देंगे पैसे, लेकिन आप देते नहीं हैं।
लेकिन अब हम लालच में आने वाले नहीं हैं।
That's right.
अरे ये एक नंबर का फ्रॉड है, ये हेलन पे डोरे डालता है।
अबे हेलन पर डोरे तू डालता है।
हाँ, क्योंकि हेलन मेरी है। मे, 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 मेरा मतलब है हेलन मेरी भाभी है।
अच्छा, तो तू भाभी को लाइन मारेगा बे?
अबे संभाल संभाल के बात कर।
जबान संभाल के तू बात कर।
पूरा एपिसोड देखिए ज़ी फाइव पर।
भाई तिवारी जी मुबारक हो, हम और आप रिश्तेदार हो गए हैं अब।
अब तो जीजा साले का रिश्ता हो गया तिवारी जी।
बेशक।
अरे भाभी, इस रिश्ते के हिसाब से तो आप हमारी सलेज होंगी।
जी जी जी।
हाय दिया, हमरा एक ठो सवाल है।
Sure,
अकी भभूति जी, आ, आप हमरे का हो गया?
आ,
और इस रिश्ते के हिसाब से देखें तो भभूति जी तुम्हारे भाई साहब हुए।
अबे क्या बकवास की आपने, ये क्या बकवास की? भाई क्यों हो जाएंगे? देखिए आपके साथ मेरा रिश्ता बदला है, भाभी जी के साथ वही रिश्ता कंटिन्यू होगा।
हाँ हाँ, ये ठीक बा, का है कि नया रिश्ता वैसे भी ज्यादा टिकाऊ नहीं है ना।
वेल सेड भाभी जी।
क्या बात है समधिन जी, आप तो घूंघट में घी पी रही हैं।
<laughs> ऐसी बात नहीं है, हम तो खाली चख रहे थे।
अरे चक्के क्यों देख रही हैं, है? पूरा का पूरा गटक जाइए भाई, बेटे की शादी है।
अच्छा, और ये बात का आपने फायदा उठाया तो?
अरे कैसी बातें कर रही हैं? देखिए भाई, रिश्ते में हम आपके समधी हैं, तो समधिन के ऊपर तो हमारा पूरा अधिकार है।
तनिक दूर से, हाँ समधी जी, वरना ऐसा करंट मारेंगे कि सीधे लंदन में जाके गिरिएगा।
नानी माँ, नानी माँ, आप करंट मारती हैं? मुझे आज तक ये बात पता ही नहीं चला कि आप करंट मारती हैं। मुझे मारिए ना, मुझे करंट मारिए, मारिए मारिए ना प्लीज, नानी माँ प्लीज मारिए ना। I like it, I will come again.
दिया।
बहुत जबरदस्त करंट मारा आपने। क्या बात है समधिन जी, आप तो घूंघट में घी पी रही हैं।
<laughs> ऐसी बात नहीं है, तो खाली चख रहे थे।
अरे चक्के क्यों देख रही हैं? पूरा का पूरा गटक जाइए भाई, बेटे की शादी है।
अच्छा, और ये बात का आपने फायदा उठाया तो?
अरे कैसी बातें कर रही हैं? देखिए भाई, रिश्ते में हम आपके समधी हैं, तो समधिन के ऊपर तो हमारा पूरा अधिकार है।
तनिक दूर से, हाँ समधी जी, वरना ऐसा करंट मारेंगे कि सीधे लंदन में जाके गिरिएगा।
नानी माँ, नानी माँ, आप करंट मारती हैं? मुझे आज तक ये बात पता ही नहीं चला कि आप करंट मारती हैं। मुझे मारिए ना, मुझे करंट मारिए, मारिए मारिए ना प्लीज, नानी माँ प्लीज मारिए ना। I like it, I will come again.
दिया।
बहुत जबरदस्त करंट मारा आपने।
Ladies and almost gentlemen, today is the happiest day of my life.
आप क्या बोले? और Vibhuti जी hindi में बोलिए ना ताकि हमको और रेशमा दीदी को समझ में आए।
बोल भाई, hindi में बोल दे।
Yeah, I'm, I'm really sorry. I'm really, really sorry. दोस्तों, आज मेरी जिंदगी का सबसे खुशी का दिन है। आज मेरी बहन रेशमा की सगाई है, और सगाई भी किससे है? हमारे खास पड़ोसी मनमोहन तिवारी से। हम लोग दोस्त थे, दुश्मन थे, जो भी थे, it's bygone. अब हम लोग रिश्तेदार हैं। ये मेरे बहनोई हैं और मैं इनका साला। तो दोस्तों, मैं अब पूछता हूं रेशमा जी से कि क्या हम सिंग सेरेमनी शुरू करें?
रेशमा ने हाँ कह दिया।
क्या बात है।
मुबारक हो भाई, भाई मुबारक हो तिवारी जी, भाई मुबारक, भाई मुबारक।
भाई अब देखिए भैंस जी, I mean Reshma जी ने भी हाँ बोल दिया है। तिवारी जी बधाई हो।
मुबारक हो Tiwari ji, all the best.
आ, लेकिन हम का पूछ रहे हैं आ, कि आ, ओ, ओ जो आ, आ, रेशमा दीदी है वो लड्डू के भैया को अंगूठी कैसे पहनाएंगी?
ना ना बेटा, रेशमा रिंग नहीं पहनाएगी, दामाद जी को उसके सिंग पे ना सोने का छल्ला पहनाना है।
हाँ ठीक बा।
अरे पहना भाई।
अरे यार।
मुबारक हो, मुबारक हो मौसा जी, मुबारक हो, बहुत बहुत मुबारक।
अरे मुबारक हो कच्चा बनियान।
मुबारक हो सेठ जी, सेठानी मुबारक हो।
भैया अब तो बच्चे भी ना ब्लैक एंड व्हाइट कलर के पैदा होंगे।
बधाई हो।
बधाई हो तिवारी भैया, बधाई हो।
हाँ ठीक है ठीक है।
मेरी बहन का भैया पूरा ख्याल रखिएगा।
तिवारी जी मुबारक हो।
जब देखो तब समाचार देखता रहता है। अरे कभी रोमांटिक फिल्म भी देख। क्या बताएं बहुरिया, क्या हमारे दिल पर से कितना बड़ा बोझ उतर गया।
हाँ सच्ची अम्मा जी, हमको भी ना आज बहुत ही हल्का हल्का महसूस हो रहा है, ऐसा लग रहा है जैसे कोनो बोझ उतर गया हो।
हाँ, और अगर ये उपाय हम लोग नहीं करते ना तो पक्का ये बैल दूसरी शादी कर लेता।
और
उसके बाद जो है हमारे पास ये बैल को गोली मारने के अलावा कोनो रास्ता नहीं बचता। हाँ।
अरे क्या बात कर रही हो अम्मा, तुम हमें गोली मारोगी? हमने कौन सी दूसरी शादी कर ली?
अरे तो हम भी तो तभी का बात कर रहे हैं, हैं? पर आप काहे फिक्र कर रहे हैं? अब तो तुम्हारी शादी भैंस के साथ फिक्स हो गई है, अब काहे डर रहा है?
हमने तो जब से होश संभाला हम तुम्हारे खौफ के साए में ही जी रहे हैं।
का लड्डू के भैया का, हाँ अब तो सब कुछ ठीक हो गया है, अब काहे इतना पिकनिक हो रहे हैं?
पिकनिक पर तो अम्मा को ले जाओ, वो पैनिक होता है।
सही पकड़ा है।
अरे बैल काहे हमको पिकनिक पे भेज रहा है, हैं?
मन की शांति के लिए।
अरे पंडित रामफल का फोन। हमरे बिना एक पल नहीं रह सकते हैं ये बिना।
क्या बोले?
कुछ नहीं। हेलो, आप बोलिए डार्ल। हाँ हाँ कहिए, क्या बात कर रहे हैं? अच्छा, मतलब कि सारा दोष दूर हो गया, अब शादी करने का कोनो जरूरत नहीं है।
विभू बोलो ना मौसा जी को,
तुम ही बोल दो ना यार, तुम भी तो बहू हो उनकी।
शर्म आती है ना मुझे।
क्या शर्म, अपनों से क्या शर्म यार। चले।
हाँ भाई खचड़ू, क्या खुसुर फुसुर कर रहे हो भाई, हमें भी तो बता। हैं? <laughs>
एक्चुअली क्या आपकी गोरी बच्ची आपसे कुछ कहना चाहती है लेकिन शर्मा रही है।
हाँ तो मेरी गोरी बच्ची बोलो, क्या कहना चाहते हो बेटा, खुल के बोलो, शर्मा मत।
Come on.
मौसा जी देखिए ना, मेरी तो ननन जी की शादी है।
कौन सी ननद?
मैं रेशमा ननन जी की बात कर रही हूँ। अब देखिए ना, विभू ने रेशमा जी को अपनी बहन माना है, हाँ तो ना मानते हुए भी वो मेरी ननन जी तो हुई।
वाह वाह मेरी बच्ची, जुग जुग जियो। मतलब तेरी बात सुनकर ना मुझे इतनी खुशी हो रही है, इतनी खुशी हो रही है ना कि मैं बयां नहीं कर सकता। बेटा तुम तुम रेशमा से कितना प्यार करते हो बताओ। <laughs>
रेशमा अब डोली में नहीं बैठेगी।
दिया।
तिवारी जी आप ये क्या कह रहे हैं?
हम बेहद क्षमा चाहेंगे भाभी जी, लेकिन अब हम ये शादी नहीं कर सकते।
शादी नहीं कर सकते? शादी नहीं कर सकते? अभी तो मेरे बहन के हाथों में मेहंदी, मतलब खुरों में मेहंदी भी नहीं लगी है।
आ, अच्छी बात है ना कि तुम आपकी बहन के खोरों में मेहंदी नहीं लगी है। अगर मेहंदी लग जाती तब मना करते तो गलत बात होती ना। छोड़िए।
अरे अरे पर मेरी रेशमा से शादी क्यों नहीं करना चाहते हो तुम? हैं?
और देखिए मौसा जी, बात ये है ना कि हम अपना इरादा बदल दिए हैं।
अरे अंगूरी जी प्लीज ऐसा मत करिए, अगर आपका इरादा बदल जाएगा तो यहाँ तो बहुत कुछ बदल जाएगा।
सॉरी सॉरी अनीता जी, लेकिन बात ये है ना कि लड्डू के भैया और वो भैंसिया, हमरा मतलब है कि वो, वो रे, रेशमा का अगर शादी हो गया ना तो हमरे घर में तो बहुत कुछ बदल जाएगा। हाँ,
और जिस वजह से हम रेशमा से शादी करने क्या क्या, क्या कर रही हो?
कब जाए, हाँ बात को आगे ना ही बढ़ाइए। अच्छा चलिए चुपचाप खबर दे दिया ना।
तो मौसा जी, भाभी जी, भभूति जी, हम ये कहना चाहते हैं कि अब ये शादी हम नहीं कर पाएंगे।
अरे तिवारी जी, आप मेरी बहन के अरमानों को चकनाचूर करके जा नहीं सकते।
अरे हमने कौन सी आपकी बहन के अरमानों को चकनाचूर कर दिया है? कौन सा उसके साथ कोई डेट पर चले गए हैं? कुछ किया तो नहीं, फिर आएगा। हाँ छोड़िए, चले आओ पगली।
हाँ, चलिए छोड़ दीजिए ना, कहाँ है
आओ, चलो
ये? मेरी रेशमा के साथ ही ऐसा क्यों होता है? <laughs>
प्लीज प्लीज मौसा जी प्लीज रिलैक्स, देखिए हम सब लोग संभाल लेंगे।
Yeah, we we will handle it, don't worry.
बेटा अब तुम दोनों को ना संभालना ही पड़ेगा। अगर तुम दोनों को पचास करोड़ चाहिए तो इस मैटर को संभालना ही पड़ेगा, नहीं तो फूटी कौड़ी तक नहीं मिलेगी, समझे?
अरे मौसा जी,
सच्ची लड्डू के भैया हमको भी ना बहुत ही हल्का हल्का महसूस हो रहा है, ना ही तो ना सारा जिंदगी हमको बहुत उल्टी फील बा होता।
<laughs> वो गिल्टी फील होता है।
आ, सही पकड़े हैं, हमने भी सर से ना जैसे एक तो बहुत बड़ा बोझ उतर गया हो।
चलिए ऊपर वाले की महान कृपा है, कम से कम ये बोझ हमारे सर से हटा तो सही।
तिवारी जी, तिवारी जी प्लीज प्लीज तिवारी जी, मैं आपके पाँव पड़ता हूँ, ये बोझ मत हटाइए अपने सर से।
है? क्या क्या क्या
तिवारी जी अगर आपने रेशमा से शादी से इनकार कर दिया तो हम लोग बर्बाद हो जाएंगे।
आप कैसे बर्बाद हो जाओगे भाई?
<laughs> लोग मुझ पे लानत भेजेंगे, मोहल्ले में लोग थूकेंगे मेरे मुंह पे।
अरे लानत भेजे थूके, वो तो वैसे भी थूकते हैं, इससे हमें क्या लेने देना। चलिए जाइए यार, हटाइए।
क्या लेना देना कैसे नहीं है, रेशमा ने आपको अपना पति मान लिया है।
तो क्या क्या मान दिया यार, हम नहीं मानते वो सब, हटाओ।
मत भूलिए तिवारी जी कि आपकी उसके साथ सिंग सेरेमनी हो चुकी है।
दिया तो कोनो शादी तो नहीं हुआ ना?
भाभी जी सिंग सेरेमनी का मतलब है कि आधा पति उसका हो गया, फिफ्टी परसेंट तिवारी जी उसके हैं, मतलब कमर के ऊपर का हिस्सा उसका हो गया।
अरे ऐसे कैसे उसका हो गया? बड़े आए, हमने कह दिया ना नहीं मानते तो नहीं मानते, हटे ऐसे।
तिवारी जी प्लीज आपके पाँव पड़ता हूँ, please don't disappoint me Tiwari ji please.
अरे यार आप जाइए ना, ऐसे नहीं मानते, हटो।
Tiwari ji.
एक बात कान खोल के सुन लीजिए, अगर आपने मेरी बहन रेशमा से शादी नहीं की ना तो अन्नू जिंदगी भर आपका थोबड़ा नहीं देखेगी। अब आपको क्या करना है you know बेटा। चलता हूँ भाभी जी।
संजय जी कुछ कीजिए ना, देखिए ना आपकी तो अलीगढ़ में इतनी पहचान है, कोई अच्छा सा लड़का बताइए ना जो रेशमा से I mean बहन से शादी करने के लिए तैयार हो जाए। हाँ अच्छा चलिए ठीक है, मैं आपको ना पाँच लाख रुपए कैश दूंगी। हाँ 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 ओके ओके। तिवारी जी, तिवारी जी छुपने की कोशिश मत कीजिए, मैंने आपको देख लिया है। आप छुपने की कोशिश कर रहे थे ना?
नहीं भाभी जी छुप नहीं रहे थे, क्या है कि वो बेडरूम में मोबाइल रख के कहीं भूल गए तो वो खोजने आए थे।
ओह So sweet. आपके हाथ में क्या है? देखिए आपके हाथ में शायद मोबाइल ही है ना। ये ई ऊ करना बंद कीजिए, तिवारी जी की शादी कर लीजिए ना।
भाभी जी हम बेहद क्षमा चाहेंगे, हम ये शादी नहीं कर सकते।
अरे लेकिन क्यों? आप सींग सेरेमनी में कितने खुश नजर आ रहे थे। हाँ, कितनी प्यारी लग रही थी आपकी और रेशमा की जोड़ी। हाँ? क्या हुआ अचानक?
हम बता चुके हैं भाभी जी, एक बार आपको फिर बता देते हैं कि ये दरअसल एक ग्रह दोष दूर करने के लिए उपाय किया जा रहा था भाभी जी। अब वो तो ऊपर वाले की महान कृपा रही कि वो सींग सेरेमनी से ही बात बन गई। अब जब बात बन ही गई है तो फिर शादी करने की क्या जरूरत है बताइए?
तिवारी जी आपकी बात बन गई है, लेकिन आपकी शादी न करने से हमारी बात तो बिगड़ जाएगी ना।
माफ कीजिएगा, हमको समझे नहीं, मतलब आप हमारी और वो भैंस की शादी को लेकर इतनी जज्बाती काहे हो रही हैं?
अरे तिवारी जी मैं जज्बाती नहीं हो रही हूँ, वो दरअसल कोई बात है।
क्या क्या बात है भाभी जी? कहीं वो भभूति जी के मौसा जी आपको ब्लैकमेल तो नहीं कर रहे? बताइए, कर रहे हैं क्या ब्लैकमेल हो हम?
अरे नहीं बाबा, ऐसी कोई बात नहीं है।
तो फिर क्या बात है भाभी? देखिए ऐसे खामोश खड़ी मत रहिए, हमें बताइए क्या बात है, कारण तो बताइए।
अब तिवारी जी आपसे क्या छुपाना, दरअसल बात यह है कि अगर आप रेशमा जी से, आई I mean mean, उस भैंस से शादी कर लेंगे ना, तो हमें मौसा जी पूरे पचास करोड़ रुपए देंगे, और अगर आप शादी नहीं करेंगे तो मौसा जी हमें फूटी कौड़ी भी नहीं देंगे।
मतलब वो मौसा जी आपको पचास करोड़ रुपया देंगे?
हाँ। एक्चुअली तिवारी जी मेरे पास ना आपके लिए एक बहुत अच्छा ऑफर है। अगर आप रेशमा से शादी करेंगे तो मैं आपको पूरे पांच करोड़ रुपए दूंगी। है ना जबरदस्त ऑफर? सोचिए।
सो, सो, सोच के बताते हैं भाभी जी।
ओके।
भाभी जी हमें ये शादी
हाँ
मंजूर है।
Yes, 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 we did it!
चलो अच्छा है।
भाई भा, भा, भाभी जी मुबारक हो, तिवारी जी बहुत बहुत मुबारक हो।
आ कंगारू रेस्ट लड्डू के भैया।
अरे ये तो कंगारुओं को रेस्ट करवा रही है।
अच्छा जी अपनी कॉमन सेंस इस्तेमाल कीजिए, use your goddamn common sense. वो कांग्रेट्स कहना चाह रही हैं।
आ सही पकड़े हैं।
आ, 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 समझ समझ गया समझ गया।
भाभी जरा एक मिनट जरा साइड में आएंगी आप जरा।
आइए आइए।
आइए आइए।
क्या हुआ तिवारी जी?
भाभी जी अगर थोड़ा एडवांस मिल जाता तो।
हाँ हाँ ये लीजिए ना, रखिए।
हाँ यार, ये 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 क्या है, क्या है ये?
सौ रुपये एडवांस दिए हैं आपको।
इतना एडवांस बस? हाँ, कम से कम पचास लाख तो दीजिए ना भाभी जी। ये क्या
तिवारी जी, तिवारी जी, तिवारी जी, आप समझने की कोशिश कीजिए, आप भरोसा कीजिए, आपको मुझे भरोसा है ना। देखिए जैसे ही मेरे अकाउंट में पैसे आएंगे मैं तुरंत आपके अकाउंट में ट्रांसफर कर दूंगी।
ऐसा हो चुका है पगली,
लेकिन लेकिन आप काहे काहे दूसरे शादी किए?
बस ऐसे हमारा मन हुआ सो कर ली।
हम पूछते हमें का कमी है जो दुई ई को उठा लाए आप?
तुम एक नंबर की बौड़म औरत हो। चलो निकलो, चलो हो गया तुम्हारा काम।
नहीं नहीं
इस घर में अब तुम्हारी कोई जगह नहीं है, हम कह रहे निकलो यहां से, निकलो।
नहीं, आप दूसरा शादी नहीं कर सकते।
अरे क्या क्या हुआ, क्या हुआ पगली?
हाँ वो वो लड्डू।
क्या?
हाय दिया, अगर हम लड्डू के भैया को बता दिए तो ये तानसेन में आ जाएंगे।
अरे क्या हो गया? क्या कौन किससे दूसरी शादी नहीं कर सकता, क्या बोल रही थी?
आ ओ ओ लड्डू के भैया, वो का है कि एक ठो बैल जो है वो अपनी गाय को छोड़कर दूसरी भैंसिया से शादी कर लिया, ऐसा सपना हम देखे।
अरे यार कमाल है यार, भैंसिया को छोड़ के गाय से शादी, ये सब क्या है भाई? इसमें क्या, इसमें तुमको क्या आपत्ति है? जानवर शादी कर रहे हैं ना,
और लेकिन हम बहुत हॉट हो गए।
वो हर्ट होता है पगली।
सही पकड़े हैं, हम बहुत दुखी हो गए।
देखो पगली, यहाँ आदमी औरत से शादी कर लेता है तब कोनो फर्क नहीं पड़ता है, जानवरों की शादी से तुम दुखी हो रही हो, बताओ का है?
आ का बोले?
हमने कहा कि कल हम जंगल के राजा शेर से शिकायत करके ये बैल को सबक सिखाएंगे।
Wow, what a film.
तुमने बंद क्यों कर दिया यार? क्लाइमैक्स देखने दो ना।
अरे पुलिस आ गई, मुझे पकड़ा गया, हीरो हीरोइन से मिल गई, अब क्या बच्चे भी करवाओगे क्या?
जब तक मैं एंड ना देखूँ ना फिल्म का, मुझे लगता है कि मेरी फिल्म अधूरी छूट गई है।
बड़े फिल्मी हो तुम।
अब बड़ी इल्मी हो तुम।
हाँ
मैंने कहा कमाल की फिल्म थी, nice interesting thought, you know, I like it.
हाँ, Heroine कितनी मासूम सी थी ना।
एकदम भाभी जी की तरह थी।
क्या
जो उसका बड़मपना था, जो दिल क्रैंकी, वो भाभी जी की तरह थी।
ठीक है विभू, रिलैक्स। एक अंगूरी जी नहीं है जो बॉर्डर में, बहुत लोग हैं दुनिया में जो उनसे ज्यादा बॉर्डर में।
एक बात तुम्हें माननी पड़ेगी, जो विलन था ना फिल्म का, उसकी शक्ल, हाव भाव एकदम अपने तिवारी जी की तरह थी, एग्जैक्टली लाइक तिवारी जी।
हाँ, तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है?
मेरी क्या प्रॉब्लम है, तुम बताओ क्या प्रॉब्लम है?
तुम हर बात में अंगूरी जी और तिवारी जी को क्यों ले आते हो?
क्योंकि हमारे पड़ोसी हैं।
अरे तो पड़ोसी है, इसका मतलब ये थोड़ा ना है कि उनको सर पे बिठा लेंगे।
सिर्फ भाभी जी को सर पे बिठाने की बात आए तो सोचा जाए।
तो मुस्कुरा क्यों रहे? मैं पूछ रही हूँ, उसका जवाब तो दो।
है? यार मैं तुम्हारे इस वाहियात सवाल का क्या जवाब दूं, टेल मी।
अब ये सवाल भी वाहियात हो गया।
यार ऑब्वियसली यार वो हमारे पड़ोसी दुश्मन थोड़ी हैं यार।
दुश्मन नहीं है तो क्या उनके गुर्दों में घुस जाएं क्या?
Please mind your language. गुर्दों में कौन घुस रहा है? तुम ये बात करना पतंगड़ बना देती हो। तुम्हें पता है बड़े बड़े शास्त्रों में लिखा है कि पड़ोसियों से प्रेम करो, love दाई नेबा।
कौन से शास्त्रों में लिखा है? मैं भी सुनूं, एक शास्त्र का नाम बता दो मुझे।
यार कोई मैं प्रकांड पंडित तो हूं नहीं कि शास्त्रों का नाम भी याद रखूं।
देखिए ऐसा है, किसी शास्त्र में ऐसा कुछ भी नहीं लिखा है। इनफैक्ट तुम्हें पता है, मैं पढ़ रही थी चंट सहेली, उसमें एक आर्टिकल था, उसमें कलावती शर्मा ने साफ साफ कहा था कि अपने पड़ोसियों को थोड़े दूर ही रखना चाहिए, वरना एक दिन ना पड़ोसी गले की फांस बन जाते हैं।
जी हाँ जरूर जरूर, डेफिनेटली।
ऑफ कोर्स हाँ।
उन्होंने अपना बंगला बांधा है जंगल में, वहां उनके पड़ोसी हैं कुत्ते, बिल्ली, सियार, भेड़िए, चूहे। यार तभी उन्होंने ऐसा लिखा है कि दूरी रखो पड़ोसियों में, पड़ोसियों से प्यार रखना चाहिए।
उन्होंने अपने पड़ोसियों से भागकर ही ऐसा किया है, इसीलिए जंगल चली गई वो।
हाँ मालूम है, उन्होंने अपने पति को अपने पड़ोसन के साथ रंगे हाथों पकड़ लिया था, वो भी in a very compromising position.
देखा देखा, ये सारी वाहियात बातें तुम्हें सब पता है, सारी छिछोरी न्यूज तुम्हें पता होती है।
छिछोरी न्यूज नहीं मैडम, ये ब्रेकिंग न्यूज थी और हर अखबार की हेडलाइन थी। एक्सक्यूज मी प्लीज, कहीं आपको ऐसा तो नहीं लग रहा है कि मैं और पड़ोसन?
अरे यार मैंने कब कहा ऐसा? मैं सिर्फ इतना कह रही हूँ कि वो तुम्हारे पड़ोसी हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि अपनी सारी राज की बात जाकर उन्हें बता दी जाए। दूरी बना के रखो ना, डिस्टेंस रखो।
हमारी प्रॉब्लम यह है कि हम भाभी जी से दूर रह ही नहीं सकते।
ये इतना इतना के ऐसे हिल हिल के क्यों मुस्कुरा रहे हो? इतना क्यों इतरा रहे हो?
ये नहीं पूछो कि कोई गम है जो छुपा रहे हो। <laughs> Funny, let's sleep.
Tiwari ji, you are so cool. Cool guy.
Thank you sir. देखिए ये तो हमारी खुशनसीबी है कि आपने हमें याद किया, वरना एक ऑर्डर देने के बाद पिछले पांच साल से आपने हमारी कोई खबर ही नहीं रखी।
<laughs> देखिए तिवारी जी, जो मेरा बिजनेस है ये तो आप अच्छे से जानते हैं कि ये बिजनेस मेरे ससुर जी ने खड़ा किया है।
हाँ वो ठीक है सर, लेकिन आपने भी तो उसके लिए खून पसीना बहाया है, नहीं?
हाँ इस बात पर तो कोई शक नहीं है, लेकिन ये बिजनेस आज भी मेरी बीवी के नाम पे है, मतलब रमोला के नाम पे है।
क्या बात है। तो सर हम जब भी भाभी जी मतलब रमोला जी हमें मिलेंगी तो हम चरणों में गिर कर ऑर्डर की भीख मांगेंगे उनसे।
<laughs> अवश्य, फिर तो ये मौका आपके पास बहुत जल्दी आ गया है। रमोला आज ही अमेरिका से आ रही है, लखनऊ से सीधे वो कानपुर आएगी, तो उसको कानपुर में कुछ ज़रूरी काम है।
अच्छा, अरे तो फिर तो हम इस अवसर का लाभ अवश्य उठाएंगे, क्यों नहीं, जरूर।
हाँ ज़रूर उठाइएगा, ज़रूर उठाइएगा। अब आप उसको कानपुर अच्छे से घुमा दीजिएगा, ठीक है?
जी जी
वो क्या है कि ये बात मैं आपसे इसलिए कह रहा हूँ कि आप अपने हैं, आप पे भरोसा तो कर ही सकते हैं। तिवारी जी आप पे भरोसा कर सकते हैं ना?
<laughs> बिल्कुल सर, आपके लिए जान हाजिर है, क्या बात कर दी।
<laughs> क्या बात है, आपने तो अपनी जान दे दी। मैं आपको अपना पच्चीस लाख का ऑर्डर दूंगा अगर आपने मेरी बीवी को खुश कर दिया तो।
अरे thank you sir, thank you. <laughs> वाह क्या बात। तो गुप्ता जी कब आ रही हैं भाभी जी?
बस कुछ ही देर में लैंड होने वाली है।
वाह, बहुत शुभ अवसर होगा हमारे लिए। यार ये अम्मा का फोन कर रही है कि रंग में भंग ना डाल दे, या पंडित रामफल ने कोई नया उपाय तो नहीं बता दिए। हाँ हेलो अम्मा।
अरे बैल, इतनी देर से फोन कर रहे हैं, फोन काहे नहीं उठा रहा तू?
नहीं अम्मा, क्या है कि हम दरअसल अपने एक इम्पॉर्टेंट क्लाइंट के साथ बैठे, मीटिंग चल रही है।
अच्छा सुन, हमारी बात ध्यान से सुन।
क्या, क्या कोई पंडित रामफल ने कोनो नया उपाय बताए हैं क्या कुछ?
ओहो, पंडित रामफल कोनो उपाय नहीं बताए हैं, अपना मुंह बंद कर, समझा? पंडित रामफल जो है एक तो अभिमंत्रित काढ़ा दिए हैं, उनको बहुरिया को पिलाना है और किसी को कानो कान खबर नहीं होना चाहिए, समझे? यहाँ तक कि बहुरिया को भी खबर नहीं होना चाहिए और हमको रिजल्ट तुरंत चाहिए। ये बात को जो है एकदम सीक्रेट रखना है, राज का राज बना के रखना है, समझे?
ये एक काढ़े में कोनो जहर वहर तो ना मिला दिया कहीं?
अरे पगला गया है क्या तू? हैं? हम का अपनी बहुरिया को जहर देंगे?
कहा है ना कि पंडित रामफल की उम्र हो गई है तो नजर से कुछ कमजोर दिखाई देता है, इसलिए थोड़ा ऐसे सवाल उठा था मन में, इसलिए कह दिया।
बकवास मन कर, जो कह रहे हैं वो कर, समझा? हम जो है खुफिया तरीके से आएंगे और तुमको वो काढ़ा दे करके चले जाएंगे, इससे जो है संतान की प्राप्ति होगी। हाँ।
जी पलवा दिया नया तोता।
कौन है भाई?
Annu, you know what, भाभी जी कह रही थी कि उन्होंने आज बहुत ही डरावना ख्वाब देखा और ख्वाब में देखा कि तिवारी जी ने दूसरी सेकंड शादी कर ली है। And ये आदमी है इस काबिल, ऐसा है, ये, ये कर सकता है, he is capable of doing something like this. कहीं उनका ये सपना सच ना हो जाए। I am really worried for her, you know, really.
और
और क्या, और तो कुछ नहीं कह रही थी। She she was generally pleasantries जैसे ना, नहीं, not really.
तुम्हें मुझसे और कुछ नहीं कहना? फिर वो आज क्या खास दिन है?
क्या खास, तुम्हारा कहीं बर्थडे तो नहीं निकल गया? नहीं। और आज भाभी जी का बर्थडे तो है नहीं।
तो क्या खास दिन है?
तुम्हें क्या प्रॉब्लम है? फिर पड़ोसियों की बात। अरे मैं कोई और बात कर रही हूँ और तुम खींच तान के बात को पड़ोसियों तक ले जाते हो।
नहीं ऐ, ऐ, ऐसी बात नहीं है यार। एक्चुअली मैं समझ नहीं पा रहा तुम किसकी बात कर रही हो।
तुम ना कभी मुझे समझे हो, ना समझ सकते हो और ना कभी समझोगे। जब देखो तब बस पड़ोसियों के अंदर झांकते रहते हो, यही काम है तुम्हारा। बीवी का तो कोई ख्याल नहीं है, उससे तो कोई लेना देना ही नहीं है तुम्हारा।
यार ऐसी बात बिल्कुल भी नहीं है यार। देखो क्या, क्या है कि इंसान के दिमाग में तरह तरह के ख्यालात आते रहते हैं, आदमी भूल जाता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं याद नहीं रखता। I remember.
अच्छा तुम्हें याद है?
या
तो बताओ ना आज के दिन क्या खास है,
हे भगवान मुझे याद दिला दे, वरना ये अनु मेरा बैंड बजा देगी।
बताओ, याद आया?
या नहीं, वो तो बाईस तारीख को आता है।
पूरा एपिसोड देखिए ज़ी फाइव पर।